नमश्कार स्वागत है आपका दनेटीज दन न्यूज मैं मैं हूँ आपके साथ पूजा ये रुख करते हैं आज की खास खबरों की और इंदोर मैं एंटी माफिया की बाद अब ड्रक्स माफियाओं और नशीले पदार्त के खिलाफ इंदोर पुलिस सक्थ हो गई है वहीं देरात मलहार गंज पुलिस ने पांच क्विंटल भांग पकड़ने में सफलता हसल की है जिसके कीमत तीन लाक रुपए बताई जा रही है दरसल मलहार गंज पुलिस को मुखबीर से सूचना मिली थी कि एक लोडिंग रिक्षा में पांच क्विंटल भांग पकड़ी वहीं मलहार गंज पुलिस ने मुखबीर की सूचना पर मलहार पलतन में घेरबंदी कर गाड़ी का पीछा कर गाड़ी को रुखा और चेकिंग क जुसमें पांच कुईंटल भांग मिली जिसके कीमत तीन लाख रुपए बताई जा रही है वहीं गाड़ी का ड्राइवर मौकी से फरा हो गया मलहार गंज पुलिस ने भांग जबत कर आरुपियों की तलाई शुरू कर दी है हाँ इस सुबह प्रवात गस्त के दौरान हमारे अधिकारी स्विलंकी साथ को सूचना मिली थी एक लोडिंग आटो से भांग जा रही है तो उन्होंने पीछा करके उसको पकड़ा डाइवर भाग गया है और उस पर कारवई चल रही है पांच कुंटल भाग में लगबग तीन लाग कीमती है यह मलार बल्टन ते रहा है जिन सी हाट में लाइग दे नेटीजन न्यूस से सिटीर रिपोर्टर साजित खान की रिपोर्ट फिलाल अभी खिली बस इतना ही लगातार ताजा खबरों के लिए आप बने रही है हमारे साथ नमशकाल